ये कहानी सच्ची घटनाओं पर आधारित है। मैंने कैरेक्टर्स और जगह के नाम बदल दिए हैं। तो ये कहानी है महाराष्ट्र के एक छोटे से गाँव की जो नदी के किनारे बसा हुआ था। ये जो नदी है वो आगे जाकर दरिया को मिल जाती है और इस नदी में अक्सर जो मछुआरे होते हैं मछलियाँ पकड़ने के लिए आते थे और मछलियों को बेच कर बेच कर अपना पेट पालते थे। इन्हीं मछुआरों में से एक मछुआरे थे।
मुन्ना चाचा। मुन्ना चाचा बहुत।
बहुत मेहनती मछुआरे थे। वो अक्सर मछलियाँ पकड़ने के लिए दरिया में जाते थे, जाला लगाते थे और मछलियाँ पकड़ते थे। वो अक्सर खाड़ी में से भी मछलियाँ पकड़ने वाले। अब जो ये खाड़ी होती है ना, वो किसी किसी जगह पर एकदम छिछली होती है, यानी कि पानी ज़रा कम होता है और किसी किसी जगह पर एकदम गहरी हो जाती है। इसका ऐसे कोई भरोसा नहीं होता, इसमें अक्सर गड्ढे वगैरह होते हैं और इसी तरीके से खाड़ी होती है। इसके अंदर पानी बेसिकली ऐसे भरता है, उतर जाता है। इसका भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। पानी अभी अगर पानी उतर गया मतलब कम हो गया तो इतना कम हो जाता है कि पानी सिर्फ़ और सिर्फ पिंडलियों तक रहता है और अगर पानी भर गया तो फिर छः सात फुट की हाइट तक भी पानी भर जाता है। तो इसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। तो उसी तरीके के पानी में जो मुन्ना चाचा थे वो अक्सर मछलियाँ पकड़ा करते थे। मछलियाँ पकड़ने के लिए ये अक्सर जाला लगाते थे। जाला लगाने के लिए ये क्या करते थे, ऊपर है ना ऐसे बोया होता है जाले के, जिससे ये पता चल जाता है कि जाला कहाँ पर डला हुआ है। तो एक एक दिन इसी तरीके से मुन्ना चाचा अपने मामू के साथ में मछलियाँ पकड़ने के लिए खाड़ी में निकले हुए थे। अब ये टाइम था मगरिब का, तो जब वो मछलियाँ पकड़ने के लिए निकले थे ना, तो अंधेरा होने की कगार पर ही था, मतलब थोड़ा थोड़ा ऐसे उजाला था, लेकिन चाँद अच्छा खासा था तो रोशनी थी, तो उस बात का टेंशन नहीं था उन्हें। अब चाँद की रोशनी में वो है ना अपना पाका लगा रहे थे। पाका यानी कि जाला होता है, उसको लगा रहे थे। अब जो जाले को है ना हर जगह पे जो नदी थी ना उसके बेसिकली दो छोरों के ऊपर ऐसे बाँध रहे थे ताकि जो मछलियाँ होती है वो आसानी से फंस जाए। अभी उसका बोया भी उनको नज़र आ रहा था। तो फिर अचानक से है ना जो मुन्ना चाचा की नाव थी, ऐसी छोटी सी बोट जैसी होती है, उन जिस नाव पे मुन्ना चाचा और उनके मामू बैठे हुए थे ना, वो अचानक से हिलने लग गई। पानी में कोई हलचल नहीं थी, ना हवा तेज़ थी, बस उनकी नाव हिलने लग गई। अभी ये देखकर है ना मुन्ना चाचा के मामू समझ गए कि कुछ तो गड़बड़ है, हमारे पास में कोई और भी एंटिटी है। तो उनके गाँव में ऐसा कहा जाता है कि अगर कोई ऐसी एंटिटी परेशान करने के लिए आए, अगर उसको गालियाँ दे ना, तो वो एंटिटी कुछ नहीं करती, वो भाग जाती है, डर के भाग जाती है। तो फिर मुन्ना चाचा ने उस एंटिटी को गालियाँ देनी शुरू कर दी। अभी ये गालियाँ सुनकर वो जो था ना, वो जो एंटिटी थी वो और भी ज़्यादा गुस्से में आ गई। थोड़ी देर के लिए वो गालियाँ सुनकर शांत हो गया। तो मुन्ना चाचा बोले, देखा इसको ऐसे ही होता है, अगर ऐसे कोई परेशान करने लगे ना तो उसको गालियाँ देने का और फिर वो भाग जाता है। लेकिन उनके जो मामू थे ना वो थोड़ी देर के लिए खामोश बैठे हुए थे, उनको कुछ तो सस्पिशियस लग रहा था। फिर अचानक से हुआ ये कि उनकी जो नाव थी ना वो और ज़ोर ज़ोर से हिलने लग गई। तो मुन्ना चाचा और भी ज़ोर ज़ोर से गालियाँ देने लग गए। तो फिर नाव शांत हो गई, लेकिन अब की बारी वो जो हल्का सा हवा का ऐसे झोंका था ना, वो सामने के पेड़ पर जा लगा और वो पेड़ ज़ोर ज़ोर से हिलने लगा। ऐसे लग रहा था जैसे वो जो भी एंटिटी थी, जो कुछ भी था वो, ऐसे लग रहा था जैसे वो पेड़ मुन्ना चाचा के ऊपर फेंकने वाला है।
तो ये देखकर मुन्ना चाचा वहाँ से भागने के लिए तैयार हुए, लेकिन उनके मामू ने कहा, नहीं, ऐसा मत करो, शांति से रहो, पहले अपना पाका निकालो, पहले अपना जाला ले लो, नहीं तो अगर तुम इधर जाला छोड़ के चले जाओगे ना तो हो सकता है वो एंटिटी कुछ और भी बुरा करे। तो फिर मुन्ना चाचा ने और उनके जो मामू थे, उन्होंने जल्दी से वो अपना जाला निकालना स्टार्ट कर लिया। और इतने पूरे टाइम में जो मुन्ना चाचा के मामू थे ना, वो ज़ोर ज़ोर से कुरान की आयतें पढ़ रहे थे। और ये सुनकर है ना, वो जो एंटिटी वो और भी ज़्यादा ऐसे गुस्से में आ रही थी। लेकिन मुन्ना चाचा के मामू ने ये सब कुछ बोलना शुरू ही रखा था, उन्होंने बंद नहीं किया था। इस वजह से जो एंटिटी थी वो उनकी बोट तक नहीं आ पाई थी। और वो लेकिन जो पेड़ था ना, वो उसको ज़ोर ज़ोर से हिला रही थी। ऐसे लग रहा था कि पेड़ अभी बस इनके ऊपर गिरने ही वाला है। लेकिन मुन्ना चाचा ने तब तक वो जो जाला था उसको जल्दी जल्दी निकाल लिया, अपने नाव में रखा और फिर दोनों जो है ना वो गांव की तरफ, किनारे की तरफ ज़ोर ज़ोर से अपना चप्पू चलाने लगे। और फिर जल्दी जल्दी करके वो कुरान की आयतें पढ़े जा रहे थे, पढ़े जा रहे थे और जल्दी जल्दी करके किसी तरीके से वो किनारे तक आ गए और सीधा अपने गांव में चले आए। लेकिन अपने जाले को साथ में लेके आए, उन्होंने जाला वहाँ पर नहीं रखा। फिर उसके बाद में जब मुन्ना चाचा घर पे आए तो उन्होंने पूछा कि ऐसे क्यों किया, मतलब जाला क्यों नहीं छोड़ने दिया, हम लोग अपनी जान बचा के ही भाग चले आते। तो फिर उनके मामू ने कहा कि अगर हम लोग वहाँ पर जाला छोड़ देते ना तो वो जो है ना वो हमारा पीछा करता, हमें छोड़ता नहीं वो, अगर उसके लिए हम उधर जाला छोड़ दे तो। या फिर ये भी हो सकता था कि किसी और मछुआरे को फांसने के लिए भी वो जाले का इस्तेमाल कर सकता था। तो मुन्ना चाचा ने उनसे पूछे कि ऐसे कभी तो होता नहीं, हम लोग तो रोज़ मछलियाँ पकड़ते, लेकिन आज ऐसे क्यों हुआ? तो उनके मामू ने बोले कि ऐसे अक्सर हो जाता है क्योंकि नदी खाड़ियों में अक्सर ऐसी चीज़ें होती है, इसलिए हमेशा हमें संभाल के रहना चाहिए। और लेकिन मुन्ना चाचा ने एक और क्वेश्चन किया अपने मामू से, उन्होंने बोले कि हमारे गांव में तो इधर बोलते हैं कि जो भी अगर ज़मीन के ऊपर अगर कोई परेशान करे तो उसे गालियाँ देकर भगा दो, लेकिन क्या नदियों में ये सब कुछ नहीं होता? तो उसके मामू ने बोले कि नहीं, ज़मीन वाले और पानी वाले वो अलग अलग होते हैं। जो चीज़ ज़मीन वालों के ऊपर काम करेंगी ज़रूरी नहीं है कि वो पानी वालों के ऊपर भी काम करे। और वैसे भी गालियाँ देना कोई सॉल्यूशन नहीं है, कभी कभार ये हो जाता है कि वो एंटिटी जो होती है वो भड़क जाती है, इसीलिए हमेशा तुम जो है ना वो कुरान की आयतें वगैरह पढ़ा करो। तो ये चीज़ मुन्ना चाचा ने अपने ध्यान में रख ली और वो हमेशा दुआएं वगैरह पढ़ के ही बाहर निकलते थे। तो उसके बाद तो उनके साथ में ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ नहीं है सच, लेकिन एक और हुआ था जिसके बारे में इंशाल्लाह एक और स्टोरी बनाऊंगी। और ये आपको कैसी लगी स्टोरी उसके बारे में कमेंट करके बता सकते हो। और मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें।